भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाचियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जो हम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्श करने वाले फांसी के तक्ष पर चड़कर के भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये पर्व है उनका पुन्य समर्ण करने का पर्व है आज हदी के दिवानों ने आज हमें आज हदी के इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है ये देश उनका रणी है ऐसे हर महा पुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहा व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वाक्षियों आज जो महानुभाव रास्त्र रक्षा के लिए और रास्त्र निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवद्धता के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाहे वो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नवजवानों का होसला हो हमारी माता और बहनों का योगदान हो दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो अभावा के बीज भी स्वतंत्रता के प्रति उसकी निस्टा लोग तंत्र के प्रति उसकी स्रद्धा कि पुरे बिश्व के लिए एक प्रेरख घटना है मैं आज ऐसे सभी को आदर पुर्वक नमन करता हूं प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए हैं संपत्ति खोई हैं राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना व्यक्त करता हूं और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूं कि यह देश की संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्वाचियों हम जरा आज़ादी के पहले के वो दिलात करे सैंकडो साल की गुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजुर्ग हो किसान हो महिला हो आदिवाचियो उन्होंने गुलामी के खिलाब लंग जंग लड़ते रहे अविरत्य जंग लड़ते रहे इतियास गवाँ है कि 1857 के स्वाता संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासी छेत्र थे जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था शाथियों गुलामी एदा इतना लंबा कालखन जुल्मी शाचक अप्रम पार यातना आएं सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है उसके बावजुद भी उस समय की जन संग्खा के हिसाब चारिब 40 करोर देश वासी आज़ाजी के पुर्व चारिश करोर देश वासीयों ने वो जज़वा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम एकी सपना था भारत की आज़ादी का 40 करोर देश स्वासीयों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वज थे सिर्फ 40 करोर 40 करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैक दिया था गुलामी की जंजुरों को तोड़ दिया था अगर हमारे पुर्वज जिनका खून हमारी रगों में है आज हम तो 140 करोर है अगर 40 करोर गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर 40 करोर आज हादी के सपने को पुर्र कर सकते हैं आज हादी ले करके रह सकते हैं तो 140 करोर देश की मेरे नागरीक 140 करोर मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते एक दिशान निरधारित करके चल पड़ते कदम से कदम मिलाकर कंदे से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोतियां कितनी भी क्यों न हो अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोति को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिद भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देश्वासी अपने पुर्शार से अपने समर्पर्श अपने त्यार से अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं आजाद भारत बना सकते हैं तो 144 करोर देश्वासी उसी भाव से संब्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्ध थे और आजादी मिनी थी कि आजे समय है इस के लिए जीने की प्रतिबद्ध snatch अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्ध आजादी दिला सकती है तो देश्वासी के लिए जीने की प्रतिबद्ध थांग सम्रद भारत भी बना सकती हैं साध्यों विक्सिक भारत 2047 इस दरप भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशम चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिए जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरिकों ने विक्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो, बुजुर्ग हो, गाउं के लोग हो, शहर के लोग हो, किसान हो, कामदार हो, दलीद हो, आदिवासी हो, पहड़ों में रहने वाले लोग हो, जंगल में रहने वाले लोग हो, शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विश्चित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगोंने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विश्चित भारत के लिए कुछ लोगोंने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिकी गलोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजान्दी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया गलोबल नहीं होना चाहिये कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पैदा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाओ दिया कि देश-बैस्थानी अस्वराज के संस्ताओं से ले करके अनेक इकाईया है उन सब में गवननंस के रिफॉर्म की बहुत जरुरत है कई लोगों ने लिखा कि नियाय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके पती चिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में नियाय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरुरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति अपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिछ में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो पारंपारिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब होलिस्टिक हेलक्यर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की पारंपारिक आउसदीया और मेलनेक हप्य रुपें भारत को विक्सित करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनों भी बनना चाहिए साथियों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाच्यों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने यह सुझाव हमें दिये हैं मैं समझता हूँ, जब देश वाच्यों की इतनी विशाल सोच हो, देश वाच्यों की इतने बड़े सपने हो, देश वाच्यों की इन बातों में जब संकल्प जलतते हो, तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड बन जाता है, हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाही पर पहुँचाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाओं में समय सिवा में बिजली पहुँचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं ह है वो अंदेरे में जिन्दी की विविजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब लार किर्जा स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंगती में बैटे विए लोग हो गाओं क स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदनबा एक दूसरे को रोक तोकने का निरण प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूं कि भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुंचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए 12 करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुंच रहा है आज 15 करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके हैं, हमारे कौन लोग बन चित थे इन वेवस्ताओं से, कौन पीछे रह गए थे, समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे, मेरे दलीत, मेरे पीडीत, मेरे शोशीत, मेरे आदिवासी भाईबेन, मेरे गरीब भाईबे मेरे जुगी जोपने मेरे जिन्दकी खुजारने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे, हमने अनेक ऐसे प्राथवी के आवस्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया, और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है, हमने वोकल फ़र लोकल का मंतर दिया, आज मुझे खुशी है कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंतर बन गया है, हर दिस्ट्रिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है, वन डिस्ट्रिक वन प्रोडुक का माहुल बना है, अब वन डिस्ट्रिक वन प्र प्रेशों ने जितना किया है उससे जादा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मा निर्भर मंदे के लिए ग्लोबल वार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुन्टेक की सब्वनताओं के लेकर पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरणा के वो संकिट काई विश्व हमें सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश हैं जो कभी आताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नवजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज एक सो चालिस करोर देश स्वास्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिज प्रयास हुआ है रिफॉम की पनंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर नश्कों लेकर के और जब राजनितिक नेतृत्व की संकल पर शक्ति हो दड़ विस्वास हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निस्षित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम ये न भूले कि देश उस परितिस्यों सभी दसकों तक भी आज आजी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या मेहनत कने की जरूता है अरे मामला है आजने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओंगे और कोई बबाल उड़ जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसी से गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है रे छोड़ो अब कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन बर गया था हमें इस मानसिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उदिसा में प्रया किया कई लोग तो कहते थे अरे अगली पीड़ी के लिए काम हम अजबी से क्यों करें हम तो आज का देखे हैं लेकिन देश का सामान्य नागरी ये नहीं चाहता थे वो बड़लाव के इंतजार में था वो बडलाव चाहता था उसकी ललग थी लेकिन इसके सपनों को किसी ने तवज्जू नहीं दी, उसके आचा कांच्छा को आपेशाओं को तवज्जू नहीं दी गई और उसके कारा, वो मुसीबतों को जेलते हूँ गुजारा करता रहा, वो रिफॉर्म्स का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो, मड़े क्लास हो, हमारे वन्चीत लोग हो, हमारी बढ़ती जती शहरी आबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो, संकल्प हो, आकांचाय हो उनके जीवन बे बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना और मैं बेश वाद्षियों को विश्वाद दिनाना चाहता हूँ रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबत्ता है, वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबत्ता है, वो चार दिन की वहवाई के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोथ की ब्ल्यूप्रिंट बनी हुई है ये हमारा रिफॉर्म, ये ग्रोथ, ये बढ़लाओ, ये सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्ट्वल सुसाइटि के लिए एक्सपर्ड लोगों के लिए सिर्फ चर्चा का विश्य नहीं है साथियों हम ले राजनीती मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो गिल्टी कर रहे हैं और राजनीती का भागा गुना करके नहीं होते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फर्स्ट रास्तहित सुप्रेम ये मेरा भारत महान वने इसी संकल्प को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफर्म की बात आती है एक लंगा परिवेश आ है अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइद गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटे सा उदान देना चाहता है बैंकिंग शेतर में जो रिफर्म हुआ अब सोचिए बैंकिंग शेतर का क्या हाल था नविकास होता था नविस्तार होता था नविस्वाद बढ़ता था इतना ही नहीं जिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बनाने लिए अनेक भी रिफर्म्स किये और आज उतका गरान हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है ने तब फॉर्मल एकॉनोमी की ताक़ भी बढ़ती है जब बैंक की व्योस्ता बन जाती है yumしゃमा नि घर अज कातर को परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा करने की सबसे बड़ी ताक़त बैंकिंग सेक्टर होती है अगर उसको होम लोन चाहिए, उसको वेहिकल का लोन चाहिए, मेरे किसान को ट्रेक्टर के लिए लोन चाहिए, मेरे नवजवानों को स्टार्ट अप के लिए लोन चाहिए, मेरे नवजवानों को कभी पढ़ने के लिए एडुकेशन के लिए लोन चाहिए, किसी को विदेश उसे संभव होती है मुझे तो खुची है कि मेरे पशू पालग भी मेरे मजली पालन करने वाले भाई बहन भी आज बैंकों से लाब ले रहे हैं मुझे खुची है मेरे रेडी पट्री वाले लाखो भाई बहन आज बैंक से साथ जूड करके अपनी नई उचायों को प्राप् कि उसको रोज मर्रा पैसों की जरूत होती है अपने नित्य मर्जी पर प्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संब्भ हुआ है कि साथियों कि दुर्भागे से हमारे देश में आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार के माई बाप कल्चर से भुजेना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोते रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवणनस के इस मॉडल को बदला है आज सरकार सरकुद लाभारती हितार्थी के पास जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुचाती है आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकास के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलित करती है पुदसाइद करती है आज सरकार खुद नवजवान के स्किल ड साह को चुनना चाहते हैं। साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है। देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीत नीतियों को अनेक बीत पालिसिस को निरंतर बनाये जाए और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है। निरंतर बढ़ता रहता है। आज जो 20-25 साल का नवजवान है। जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था। उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाब देखा है। 10 साल के भीतर भीतर उसके सपनों का अकार मिला है। धार मिली है और उसके आत्म विश्वास में एक नई चेतना जगी है। और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरना जो है। आज विश्वार में भारत की साख बड़ी है। भारत के प्रती देखने का नज़रिया बड़ला है। आज विश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है। रोजगार के अंगिनेत नए अवसर चुछ जएद आ जादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे। वो आज उनके दर्वाजे पर दस्थक दे रहे है। संभावनाएं बढ़ती गई है। नए मोके बन रहे है। मेरे देश के व्युवाओं को अब धीरे धीरे चलने का इरादा नहीं है। मेरा देश का नवजवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वात नहीं करता मेरा देश का नवजवान चलांग मारने के मूड में है वो चलांग मारने के नई सिद्धियों को प्राप्ट करने के बूड में है